हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मैं डीपीआर आपका इस यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं फ्रेंड्स। तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि यहां पर एक केएसबी की मीटिंग हुई है जिसमें ये बातचीत चल रही है, ये निर्णय लिया जा रहा है कि यहाँ पर केवल एक ही कार्ड रखा जाएगा जिससे सैनिकों को सभी सुविधाएं दी जाएंगी। उसमें अलग अलग कार्ड नहीं रहेंगे, जैसे आई कार्ड होता है, एक आपका कैंटीन कार्ड होता है, लिक्विड कार्ड होता है, वो सारे कार्ड जो हैं वो सारे कार्ड एक ही कार्ड में शामिल कर दिए जाएंगे, जिससे क्या है कैरी करने में परेशानी नहीं होगी। अभी यहाँ पर ये एक केएसबी की मीटिंग में हाल में ही ये यहाँ पर इसके ऊपर डिस्कस किया गया है, उसमें से क्या उतर निकल के आया है। और जो आपका स्पर्श का कार्ड होगा, स्पर्श का भी जो कार्ड होगा वो भी उसी में शामिल कर दिया जाएगा, मतलब सारा कुछ। और स्पर्श में यहाँ पर क्या क्या नए फीचर ऐड करे जाएंगे वो सारी चीज़ यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हो कि युवा पीढ़ी के लिए स्पर्श एक वरदान है, लेकिन मेरे सीनियर सिटीजन्स जो हैं उनको थोड़ी सी परेशानी आती है। तो मित्रों यहाँ पर यह है कि समय के साथ तो बदलना पड़ेगा। मेरे प्यारे भूतपूर्व सैनिकों, यहाँ पर समय के साथ चलना होगा जिससे कि आपको कोई भी असुविधा न हो। मित्रों यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं स्टेप बाय स्टेप कि कैसे क्या डिसीजन किया गया है, क्या हुआ है। तो सबसे पहला पॉइंट है इसमें के एस बी की एक बैठक नई दिल्ली में आयोजित की गई। केंद्रीय सैनिक बोर्ड की इकतीसवीं बैठक 11 अप्रैल 2023 को माननीय रक्षा मंत्री जी के राजनाथ सिंह की अध्यक्षता में विज्ञान भवन नई दिल्ली में आयोजित की गई। संबंधित भाग एजेंडा बिंदुओं के आइटम नंबर पाँच पर चर्चा की गई और विषय यानी स्पर्श डाटा प्रबंधन पर लिया गया निर्णय नीचे दिया गया कि उस स्पर्श में हम लोग कैसे कैसे करके क्या क्या सुविधाएं ले सकते हैं। देखिए यहाँ पर स्पर्श का सबसे बड़ा पेंशन प्लेटफॉर्म है और हर साल पेंशन भोगियों का आधार का विस्तार हो रहा है। जैसे कि इसमें आ, हर दिन ही नए जो पेंशनर्स हैं उनको माइग्रेट किया जाता है। और अभी यहाँ पर स्पर्श 2.0 का वर्जन लॉन्च किया जाएगा। आरएसबी और आपका जेडएसबी जैसे नागरिक जो संगठन हैं, सामना करने वाले संगठनों को पेंशन भोगियों के सत्यापन, स्वच्छ, मान्य और एकीकृत डेटा सेट का एक स्वर्ण डेटा सेट प्रदान करेगा। मतलब यहाँ पर जो स्पर्श 2.0 का जो वर्जन लॉन्च होगा उसमें सारी सुविधाएं होंगी, सब कुछ। यहाँ पर ईएसएम को विभिन्न सेवाएं प्रदान करने के लिए इस डेटा का उपयोग करने का प्रस्ताव किया गया था। कुछ सदस्यों ने रिकॉर्ड कार्यालय के माध्यम से अपने डेटा सत्यापन संशोधन में ईएसएम द्वारा वर्तमान में जो उनको समस्याएं आ रही हैं उनकी भी शिकायत करी थी कि भाई ये ये समस्या यहाँ पर भूतपूर्व सैनिकों को आ रही हैं, इनको यहाँ पर दूर किया जाए।
तो इस पर संबंधित मुद्दों पर प्रस्ताव किया गया था, उसमें क्या क्या प्रस्ताव थे? तो यहाँ पर यह भी सामने आया है कि ईएसएम स्थानीय सैन्य स्टेशनों के माध्यम से स्पर्श से संबंधित मुद्दों को संबोधित करने में सक्षम है। वहीं गैर स्टेशनों में उन्हें बहुत कठिनाई का सामना करना पड़ता है। जैसे मान लीजिए अभी जीवन प्रमाण पत्र जमा करना है तो आप कहीं जमा करवाने जाओगे, बैंक में जमा करवाने जाओगे तो बहुत ज़्यादा टेंशन होती है। अभी यहाँ पर स्पर्श में करते हैं तो घर बैठे ही कर लेते हैं। तो इसीलिए ये अन्य माध्यमों से सरल माध्यम है। सदस्यों को अवगत कराया गया है कि सामान्य सेवा केंद्रों के माध्यम से जेड एस बी को स्पर्श पहुँच सुविधा प्रदान करने के लिए ईएसएम मुद्दों के शीघ्र समाधान की पहुँच बढ़ेगी। यहाँ पर कहा गया है कि जो उसमें समस्या आ रही हैं, उन समस्याओं का शीघ्र ही समाधान किया जाए। चाहे तो आप लोग यहाँ पर सीएससी के माध्यम से करो, चाहे आप लोग यहाँ पर स्पर्श मित्र बनाओ, चाहे कुछ भी करो, लेकिन यहाँ पर ये जो भूतपूर्व सैनिकों को समस्या आ रही है, इसको ख़त्म करो, जिससे कि उनको टेंशन बढ़ रहा है। साथ ही दीर्घकालिक लक्ष्य सभी ईएसएम लाभों के लिए एक ही कार्ड रखना होगा। विभिन्न सदस्यों द्वारा निम्नलिखित बातें सामने रखी गई हैं कि उसमें क्या क्या बदलाव हो सकता है क्या क्या मुद्दे उठाएँ। तो नंबर एक है यहाँ पे ईसीएम का मास्टर डेटा बनाना एक स्वागत योग्य कदम है। इस तरह के डेटा को राज्यों के साथ भी साझा किया जाना चाहिए ताकि राज्य स्तर पर विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं में लक्षित हस्तक्षेप किया जा सके। अब बात आती है दूसरी तो पूर्व सैनिकों और विधवाओं को स्पर्श में संबंधित सभी चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। हाँ ये है कि देखिए बुज़ुर्ग जो हैं, यहाँ पर उनको समस्या तो आ रही है, खासकर गैर स्टेशनों में, जैसे कि आप स्पर्श विशेष रूप से गैर स्टेशनों से संबंधित मुद्दों को हल करने के लिए अतिरिक्त प्रयासों की आवश्यकता है। तो यहाँ पर जो जो भी समस्या हैं, जो भी यहाँ पर मुद्दे आ रहे हैं, जिससे नाराज़ हो रहे हैं पूर्व सैनिक, उनको यहाँ पर ख़त्म किया जाना चाहिए। स्पर्श को अधिक प्रक्रियाशील होना चाहिए। दिग्गजों की शिकायतों पर तुरंत उत्तर एवं यहाँ पर शीघ्र समाधान किया जाना चाहिए। मतलब जो भी यहाँ पर शिकायत करता है, उसको जल्दी ही निपटाना उसका शिकायत का करना चाहिए। इस पर संबंधित मुद्दों पर निर्णय क्या लिया गया? तो देखिए, स्पर्श डेटा का उपयोग न केवल पेंशन संबंधी मुद्दों के लिए किया जाना है, बल्कि रिकॉर्ड कार्यालय E C H S C S D canteen और ई एस एम के केंद्रीय डेटाबेस के रूप में भी किया जाना है। R S B Z S B आदि इस दिशा में निम्नलिखित प्रगति की जानी चाहिए। क्या क्या प्रगति की जानी चाहिए? राज्य केंद्र शासित प्रदेश सरकारें Z B C Z S B में स्पर्श पहुँच सुविधा स्थापित करने के लिए कॉमन सर्विस सेंटर नेटवर्क के साथ संपर्क करेगी। जेड एस बी कर्मचारियों को आवश्यक प्रशिक्षण और सी एस सी के साथ एकीकरण के लिए सहायता प्रदान करने के लिए R S B Z S B C G D A द्वारा आईटी अवसंरचना और जनशक्ति पर काम किया जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए, ये इसमें परेशान होने वाली बात नहीं है। आने वाले समय में स्पर्श में सुधार ही सुधार किया जाएगा और इसको कैसे यहाँ पर एक उपयोगी बनाया जाएगा, कैसे इसमें आपको डाटा आपका सुरक्षित रहेगा। तो यहाँ पर जो सी जी डी ए है स्पर्श 0.2 के लिए जेड एस बी की आवश्यकताओं का आकलन करने के लिए नामित नामित Z S B R S B के लिए मेंबर्स टी सी एस द्वारा साइट विजिट सर्वेक्षण की योजना बनाएगा। यहाँ पर समय समय पर टी सी एस जो है, जो मेंबर्स टी सी एस द्वारा यहाँ पर साइट विजिट की एक योजना तैयार की जाएगी, जिससे कि यहाँ पर साइट कैसी चल रही है उसको यहाँ पर देखा जाएगा। E C H S, C D S, canteen और R S B, Z S B को स्पर्श प्रणाली पर शामिल किया जाएगा ताकि प्रासंगिक स्पर्श डेटा तक पहुंच बना बनाई जा सके। यहाँ पर केंद्रीय राज्य योजनाओं E C S H, C D S का लाभ उठाने के लिए ई एस एम के लिए वन नेशन वन कार्ड की दिशा में प्रगति क्रिया के द्वारा यहाँ पर आगे बढ़ा जा रहा है। C G D A, D E S W, K S B अनुभाग, E C H S, D D G canteen सेवाएं, राज्य सेवा, राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश का यहाँ पर अनुदान किया जाएगा। फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो लाइक ज़रूर करें। मैं आपसे अगली वीडियो में फिर मिलूंगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, वंदे मातरम।